आपका एडुकेटर राहुल। तो दोस्तों, आज हम लोग एक ऐसे शख्स के बारे में बात करेंगे जो कि अपने आप में खुद अंग्रेजी हैं, ठीक है। वो कोई और नहीं है, वो हैं हमारे प्रिसेप्टर, हमारे गुरु जमाल परवेज साहब, ठीक है। आज हम लोग उन्हीं का अंग्रेजी पढ़ेंगे भी, ठीक है। वो किस प्रकार से पढ़ाते हैं, कैसे पढ़ाते हैं, इस पर थोड़ी सी चर्चा हम कर लेते हैं और उसके बाद में हम उनके इंग्लिश को शुरू से अंत तक noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction, interjection से तक मतलब कंप्लीट पढ़ाएंगे, ठीक है। और कैसे वे बताते हैं, किस प्रकार से बताते हैं, हर चीज़ आपको बताएंगे। सबसे पहले उनके क्लास का खासियत आप जान लीजिए, ठीक है। वे बिना बोर्ड के पढ़ाते हैं, ठीक है, लेकिन आप चिंता मत कीजिए, आपके लिए हम बोर्ड भी रखे हैं, लिखने वाला भी है, आपके सामने बोर्ड भी दिखेगा और हम भी दिखेंगे, ठीक है। और जहां हमारी ज़रूरत नहीं होगी केवल आपको बोर्ड दिखेगा, ठीक है। तो आप निश्चिंत रह के पढ़ सकते हैं, आपको कंप्लीट आपको पढ़ाएंगे, ठीक है। और उसके बाद में आप कोई भी कॉम्पिटेटिव इंग्लिश हो, आप हंड्रेड परसेंट करेंगे और हर हाल में आपका शत प्रतिशत सही होगा, क्योंकि वे हमारे सर हैं, वे जितना पढ़ाए हैं, उसके बाद में मेरे जो अनुभव हैं और भी मैं कई सारे टीचर्स से पढ़ा हूँ, ठीक है। जमाल परवेज साहब सब में अद्वितीय हैं, ठीक है, अतुलनीय हैं, उनके जैसा इंग्लिश कोई नहीं पढ़ाया आज तक, मैंने जहाँ पे भी पढ़ा है, ठीक है। तो इसलिए आज से मैं आपको डेली जमाल परवेज साहब का इंग्लिश डेली बाय डेली करके आपका कंप्लीट करा दूंगा और आप इसके बाद इंग्लिश में आप फ्लुएंट हो जाएंगे। किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में जाएंगे तो शत प्रतिशत आपका इंग्लिश सही होगा पढ़ने के बाद, ठीक है। आपको बहुत ही सहज भाषा में समझाने की कोशिश करेंगे, आपके भाषा में समझाने की कोशिश करेंगे और निश्चिंत रहिए आप कि आप इंग्लिश में आपको डर नहीं लगेगा। इंग्लिश में आप सोचते थे कि बस इसमें बस क्वालिफाई हो जाए, कुछ तो नंबर आ जाए, यही हमारा ऐड हो जाएगा, लेकिन नहीं। जैसे आप मैथ्स और रीजनिंग में आप करते हैं कि पूरा हंड्रेड में हंड्रेड, अगर पच्चीस क्वेश्चन है तो पच्चीस बनाना है, वैसे ही आप इंग्लिश में भी करेंगे, ये मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, ठीक है। क्योंकि मैं भी अगर कोई भी परीक्षा देने जाता हूँ तो मेरे भी वही स्थिति रहता है कि जो भी है इंग्लिश भी है तो हंड्रेड परसेंट सही होना ही है। अब तक बहुत सारे एग्जाम हम दे चुके हैं, बहुत सारे क्वालिफाइंग भी हैं, बहुत सारे ज्वाइनिंग लेटर वेटिंग में भी है, ठीक है। तो आप निश्चिंत होकर पढ़ सकते हैं और हमारे बताए गए अगर रास्ते पे चलिएगा, ठीक है, तो बाई गॉड बता रहे हैं आप निश्चित सफलता प्राप्त कीजिएगा। तो चलिए अब हम लोग शुरू करें, कर दिया जाए तो चलिए, वो बिना ब्लैक बोर्ड के पढ़ाते हैं, हम आपके सामने व्हाइट बोर्ड लेके आएंगे, ठीक है, don't worry. और उसके साथ आपको लिखेंगे भी, लिख के आपको टेक्स्ट भी मिलेंगे और आपको पढ़ाएंगे, बहुत आसानी से सिखाएंगे और सीखने का अवसर देंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है, और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए, अधिक से अधिक लोगों को शेयर कीजिए, ठीक है। इससे क्या होगा, हमारे हौसले बढ़ेंगे। अगर हमारे हौसले बढ़ेंगे तो हम और ज़्यादा मन लगा के आपको पढ़ाएंगे, ठीक है, और ज़्यादा हमें मोटिवेशन मिलेगी। इसलिए जब भी आप वीडियो देख रहे हैं तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए, और सब्सक्राइब अगर नहीं किए हैं तो ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो का अपडेट आपको तुरंत पहुंच जाए, ठीक है। तो चलिए शुरू किया जाए, तो शुरू किया जाए। तो चलिए एक पहले कहानी के माध्यम से हम शुरू करते हैं आपका ग्रामर, ठीक है, थ्रू स्टोरी। तो सबसे पहले देखा जाए तो इंग्लैंड के एक कहानी कह रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा, अब बहुत मजा आने वाला है इस कहानी में आपको। तो देखिए, बहुत पहले की बात है, इंग्लिश कहाँ से आया है? इंग्लैंड से आया है, आपको तो पता ही होगा, ठीक है। तो इंग्लैंड एक किंगडम हुआ करता था, ठीक है। किंगडम यानी कि राजा का जो होता है ना, उसको किंगडम बोलते हैं, राजा का राज्य को, ठीक है। तो एक किंगडम हुआ करता था, वहाँ पे जो राजा थे वो बोले कि देखो, आप लोग सुने होंगे ना, कोस कोस पे पानी बदले, तीन कोस पे बानी, तो वही स्थिति था। कहीं पे भी मतलब थोड़ा दूर अगर आप हटते हैं तो आपको लैंग्वेज में आपको डिफरेंस देखने को मिलता है, मिलता है ना। तो वो बोले कि अब बताओ क्या किया जाए भाई। तो इंग्लिश की बात हुई, तो देखिए इंग्लिश की बात हुई तो उसको पहले सबसे पहले हम लोग कहानी से पहले थोड़ा सा कुछ जान लेते हैं और उसके बाद कहानी पे चलेंगे, ठीक है। कहानी अभी रहेगा, आप चिंता मत कीजिए, ठीक है। इसी तरह से कहानी के माध्यम से आपको कंप्लीट ग्रामर पढ़ा देंगे, don't worry, ठीक है। और गीत भी हमारे चलेंगे, ठीक है, जैसे जमाल परवेज साहब कहते हैं वैसे ही, ठीक है। तो देखिए आपको हम बताते हैं, सबसे पहले कहानी की अगर बात की जाए, कहानी की बात करेंगे, बट उसके पहले जान लीजिए, सबसे पहले अगर हम अब किसी दूसरे को यानी अपने सामने वाले को कुछ कहना चाहते हैं, अपनी बातों को समझाना चाहते हैं, उसको बताना चाहते हैं, तो कैसे बताएंगे? कुछ तो चाहिए ना, कुछ तो चाहिए, बिना इसके तो हो नहीं सकता है, बात समझ रहे हैं ना। तो उसके लिए हमें कहीं पे भी जाइएगा, पहले आदिवासी थे, आदि मानव हुआ करते थे, उस समय मानव कैसे बात करता था, तरह तरह की आवाज़ निकालता था, तरह तरह की ध्वनियाँ निकालता था। आज भी देखिएगा तो कहीं कहीं आपको जनजातीय इलाका में आपको ऐसा दिख जाएगा, ठीक है। उसके बाद में धीरे धीरे एक सिस्टमेटिक ध्वनि निकलना शुरू हुई और उसी से धीरे धीरे एक भाषा का विकास हुआ, ठीक है। इस तरह से भाषा का विकास होते गया और हम अपनी बातों को बहुत ही सहज ढंग से आज बहुत आराम से बोल पा रहे हैं। हिंदी हो, इंग्लिश हो, भोजपुरी हो, अंग्रेजी हो, संस्कृत हो, चाहे कोई भी दुनिया की भाषा हो, हम अपनी बातों को आराम से अभिव्यक्त कर पाते हैं। तो मतलब क्या है, भाषा का मतलब क्या है? अपने हृदय की बातों को व्यक्त कर पाना, यही ना। अपने हृदय की बातों को व्यक्त करने वाले माध्यम को भाषा कहते हैं, ठीक है। अब आइए देखते हैं, <coughs> तो एक कहानी, अब कहानी जो शुरू किए थे उसको पूरा कर लेते हैं। तो राजा का एक किंगडम था, राजा साहब बोले अपने मंत्रिपरिषद का बैठक बुलाए, ठीक है। उन्होंने कहा, क्या कहा जी, उन्होंने कहा कि देखिए ऐसा कीजिए कि हमारे जो क्षेत्र हैं हर जगह का भाषा बदल बदल जा रहा है, हमें क्या करें, बड़ा दिक्कत हो रहा है राजकाज में। गजेटी आप लोग समझते हैं ना, राजपत्र, ठीक है। तो हमारे राजकाज में बड़ा दिक्कत हो रहा है, हर जगह में बदलाव है, अलग अलग स्थितियां हैं, बड़ी प्रॉब्लम में है। तो मंत्रिपरिषद के लोगों ने एक सुझाव दिया, बोला क्या कि ये जिस हमारा राज दरबार है ना, हमारे आसपास की जो भाषाएं हैं ना, जो हमारी भाषाएं हैं ना, इसी को पूरे राज्य की भाषा कर देते हैं, ठीक है। पूरे राज्य का भाषा हमारा यही रहेगा और इसी पे लोग बात करेंगे इसी लैंग्वेज में, और हमारे राजपत्र हैं जो हमारे गजेटी हैं इसी भाषा में केवल निकलेंगे और इसी को लोग पढ़ेंगे, ठीक है। बड़ी राजा बोले कि अच्छा चलो ठीक है, करते हैं ऐसा, ठीक है। राजा ने इस नियम को लागू कर दिया। पता चला कि राजकाज में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो गया, चारों तरफ त्राहिमाम मच गया, हाहाकार मच गया, ठीक है। बोला ये कि अरे भैया ये तो बड़ा प्रॉब्लम हो गया। राजा साहब बोले कि ये तो जितना बढ़िया से चल रहा था, जैसे चल रहा था वैसे भी आज चलाना <laughs> मुश्किल हो गया, सारी प्रजा रुष्ट हो गई, अब क्या करे भैया, बड़ा प्रॉब्लम में आ गए राजा साहब। अब बोले कि चलो कुछ तो बताओ। अब बुलाए कि फिर से राज दरबार में सबको, मंत्रिमंडल का बैठक, बोले कि आ जाओ सभी राज दरबार में, सब लोग आए। तो तुरंत उन्होंने निरस्त कर दिया पहले कि एक ही जगह का भाषा को निरस्त किया जाता है, ये भाषा आपका नहीं रहेगा, ठीक है, इस भाषा को नहीं रखना है, ठीक है। केवल तो किया क्या गया, तो अब इस बार राजा ने कहा, बड़े गुस्सा में थे, हो भी सकते हैं, स्वाभाविक है भाई, राजा का इसमें बहुत ज्यादा छवि खराब हुआ ना, किसी को भी गुस्सा आएगा, आपको भी आता है, हमें भी आता है, ये स्वाभाविक है। तो राजा साहब बोले कि अच्छा चलो भैया क्या किया जाए ये बताओ, लेकिन अब के जो भी सुझाव दे रहे हो ना तुम लोग सोच समझ के देना, नहीं तो अब के अच्छा नहीं होगा। पहले का तो आपको पता ही है, राजा महाराजा के तो सीधे सूली पे लटकवा देते थे, है कि नहीं। तो अब तो बहुत डर के मारे एक जो मंत्री थे वो बोले कि अच्छा सुनिए, हम आपको बता रहे हैं, एक एक सुझाव देना चाहते हैं राजा साहब। बोले कि ठीक है, सुझाव तो तुम दो, लेकिन सोच समझ के देना। बोले कि अच्छा चलिए सर, राजा साहब मैं बहुत सोच समझ के आपसे निवेदन करना चाहता हूं कि आप ऐसा कीजिए कि हमारे जो पूरा जो हमारा किंगडम है ना, जितने भी भाषा बोले जाते हैं ना, सबको मिक्स कर दिया जाए, ठीक है। कोई भी कुछ भी बोलता है सब सही है, उसका अलग अलग भाषा हो सकते हैं भाषाई, लेकिन सबको मिला के ये गो भाषा बना दिया जाए, और वो भाषा के जो मिलावट वाला जो भाषा होगा वो क्या होगा, क्या होगा जी? मिक्सचर होगा, और वो करे कि हम अंग्रेजी बोलेंगे, ठीक है। यानी कि English is the mixture of every language, English is the mixture of every language. आप देख सकते हैं इंग्लिश में आपको इंग्लिश के भी शब्द मिलेंगे, लैटिन शब्द भी मिलेंगे। लैटिन से ही इसका मतलब मूलतः जो शब्द हैं वो लैटिन से ही लिए गए हैं। उसके बाद में बाकी सब जो हैं वो जुड़ते चले गए हैं। आजकल देखिए हिंदी के भी उसमें शब्द हैं। अरे संस्कृतों के बा भैया, योग नियम ध्यान कहाँ से आइल बा? संस्कृत से आइल बा। हिंदी का भी है, संस्कृत का भी है, उर्दू का भी है, और भी बहुत सारे भाषाओं का जो है मिक्सचर है, वही अंग्रेजी है। यानी कि English is the mixture of every languages, ठीक है। तो दोस्त देखिए आप इसको लिख लीजिए एक line, English is the mixture of every languages. लिखवाएंगे आपको, जहां ज्यादा जरूरत पड़ेगा ना वहां पे हम स्वयं बोर्ड पे लिखेंगे, ठीक है, आपको दिखेगा टेक्स्ट, लेकिन अभी आप लिख लीजिए, सुन के ही लिखिए, जैसे जमाल परवेज लिखवाते हैं वैसे ही। तो English is the mixture of every language, ठीक है। तो आप लिख लिए होंगे। और देखिए भाषा तो चलने लगा, बहुत आराम से चल रहा था, तो बहुत बढ़िया से। इसके पहले भी आप लोग शेक्सपियर वगैरह का नाम सुने होंगे, ओकरा पहले ग्रामर वगैरह नहीं था, जिसको जो मन करता था लिख देता था, ठीक है। इसमें क्या हुआ कि बाद में चल के इसमें दिक्कत होना शुरू हो गया, कह रहे भैया जिसको जो मन कर रहा है लिख रहा है। आपको अगर नियम कानून में ना रखा जाए तो आप भी अगर कुछ भी करने लगिएगा, मनमानी करने लगिएगा, है कि नहीं। तो वैसे ही क्या हुआ, लिखने वाले जो थे ना मनमानी करने लगे, कुछ हो लिख देते थे, कोनो नियम कानून नहीं कि पहले सब्जेक्ट लिखना है कि पहले वर्ब लिखना है कि पहले ऑब्जेक्ट लिखना है, किस प्रकार से लिखना है, किसी को कुछ मतलब नहीं है, बस लिख रहा है सब। तो इसके लिए जरूरत पड़ी कि एकरा के एगो नियम कानून से बांध दिया जाए। वो नियम कानून क्या होगा भैया? वो नियम कानून के रूप में आया क्या? ग्रामर, ठीक है। ग्रामर क्या है? एक नियम और कानून है कि आपको पहले सब्जेक्ट लिखना है तो सब्जेक्ट लिखना है, उसके बाद वर्ब लिखना है तो उसके बाद वर्ब लिखना है, उसके बाद ऑब्जेक्ट लिखना है। तो ये आप एक आपका रूल है, ये नियम है, तो इसको आप लिख सकते हैं। एक लाइन आप लिख लीजिए, चलिए प्लीज। तो ग्रामर is rule और लॉ, ग्रामर is rule और लॉ लिख लिए होंगे, हम आशा करते हैं, ठीक है। वीडियो में बार बार दोहराएंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा और बहुत ज़्यादा परेशानी आपकी होगी, ठीक है। ग्रामर is rule और लॉ लिख लीजिए, चलिए। और देखिए अगर नियम कानून है तो का मौखिक खातिर अलग होगा, लिखित खातिर अलग होगा? ऐसा थोड़े होगा, मौखिक हो चाहे लिखित हो, सबके लिए एक ही होगा, ठीक है। तो ग्रामर is rule और लॉ, रिटन और unwritten, which determines the organization of sentences and various parts of speech. आप इसको लिख लीजिए एक लाइन और, ठीक है। तो पहले सबसे पहले आप शुरू से एक बार अपना कॉपी निकाल के मिला लीजिए, ठीक है। सबसे पहले आपको लिखना है हृदय की बातों को, अब लिख दें क्या हम, चलिए लिख देते हैं, आप भी क्या कहिएगा, रुक जाइए लिखते हैं। चलिए तो दोस्त हम लिखना शुरू कर दे रहे हैं आपके लिए, तो ये भी करेंगे, ठीक है, डोंट वरी, लिखेंगे आपके लिए, ठीक है, चिंता करने की आपको ज़रूरत नहीं है। चलिए तो लिखना शुरू करते हैं हम। तो चलिए दोस्त आप लिखिएगा, क्या लिखिएगा, चलिए लिखिए आप लोग। सबसे पहला पॉइंट जो है वो लिखिएगा, हृदय की बातों को अभिव्यक्त करने वाले माध्यम को, करने वाले माध्यम को क्या कहते हैं जी, भाषा कहते हैं, ठीक है। हृदय की बातों को अभिव्यक्त करने वाले माध्यम को भाषा कहते हैं। ठीक इसी प्रकार आप दूसरा पॉइंट लिखिएगा, ठीक है, अभी आपको लिखवा दे रहे हैं, उसके बाद फिर आपको समझने समझाने का काम शुरू करेंगे हम लोग, ठीक है। दूसरा पॉइंट लिखेगा, English is the mixture of every language, ठीक है। और तीसरा पॉइंट आप लोग लिखिएगा, रिटन और unwritten which determines which determines the organization the organization of sentences and various parts of speech। ठीक है दोस्त, आशा करते हैं ये पॉइंट आप लोग लिख लिए होंगे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट फिर हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है।
तो दोस्त अब हम बात करते हैं कि अब अंग्रेजी जब शुरू हो गया तो हम आपको तो बताने वाले हैं ए बी सी डी से, ठीक है। अब अंग्रेजी जब शुरू हो गया तो ए बी सी डी से हम लोग जानेंगे। तो सबसे पहले अगर बताइए हमें कि अगर इंग्लिश को, अंग्रेजी को, भाषा को छोटे से छोटे पार्ट में बांटा जाए तो हमें क्या मिलेगा? क्या मिलेगा जी? अल्फाबेट मिलेगा। आप तो बड़े समझदार हैं जी, बता रहे हैं तुरंत, ठीक है। तो आप इस चीज को आप लिख लीजिए, राइट डाउन कीजिए। चलिए पॉइंट में नंबर नहीं देंगे, अब ऐसे ही लिख रहे हैं, ठीक है। चलिए स्टार बनाते हुए लिखते चलिए, ठीक है। यदि अंग्रेजी को छोटे से छोटे, यदि अंग्रेजी को छोटे से छोटे टुकड़े में तोड़ा जाए, टुकड़े में तोड़ा जाए तो जो सबसे छोटा अंश प्राप्त होता है, तो जो सबसे छोटा अंश प्राप्त होता है, सबसे छोटा अंश प्राप्त होता है, उसे क्या कहा जाता है जी? उसे अल्फाबेट कहा जाता है, ठीक है दोस्त, उसे अल्फाबेट कहा जाता है, ठीक है, उसे अल्फाबेट कहा जाता है, ठीक है। एग्जाम्पल के रूप में ए बी सी डी तो आईबे करता होगा, नहीं आता है ऐसा हो ही नहीं सकता है, ठीक है। तो यही हमारा अल्फाबेट है, ए से लेके जेड तक। चलिए कुछ इसमें हम लिख दे रहे हैं ए बी सी डी कहाँ तक, जेड तक ले, यह हमारा अल्फाबेट है, ठीक है दोस्त। तो चलिए एक चीज और बात कर लेते हैं, ठीक है। क्या बात कर लेते हैं भैया, चलिए आइए देखते हैं। जब एक से अधिक अल्फाबेट आपस में मिलते हैं और उनसे कोई अर्थ निकलता है तो उसे क्या कहा जाता है? वर्ड कहा जाता है भैया, ठीक है। जब एक से अधिक अल्फाबेट आपस में मिलते हैं और उनसे कोई अर्थ निकलता है तो उसको क्या कहा जाता है? अल्फाबेट कहा जाता है, ठीक है। तो चलिए इसको भी आप राइट डाउन कर लीजिए। जैसे देख लीजिए, जैसे मिल गया ए एन टी, एंट मतलब चिट्टी, A N I M A L animal मतलब जानवर। तो एक से अधिक में हो रहा है ना, ऐसा ही हम कह दें ए जेड बी, तो इसका कोनो अर्थ निकल रहा है, तो अर्थ नहीं निकलेगा तो वो शब्द नहीं कहलाएगा, ठीक है। तो चलिए आइए बताते हैं। निरर्थक हो जाएगा तो निरर्थक शब्द कोई शब्द नहीं है, ठीक है, उसका कोई मायने नहीं है, तो इसलिए उसकी बात हम नहीं करेंगे, ठीक है। तो चलिए दूसरा पॉइंट लिखिए, जब एक से अधिक अल्फाबेट, जब एक से अधिक अल्फाबेट जब एक से अधिक अल्फ़ाबेट आपस में मिलते हैं, आपस में मिलते हैं, आपस में मिलते हैं और उनसे कोई अर्थ निकलता है, और उनसे कोई अर्थ निकलता है, कोई अर्थ निकलता है तो उसे वर्ड कहते हैं, तो उसे वर्ड कहते हैं। क्या कहते हैं जी? वर्ड कहते हैं, ठीक है, शब्द कहते हैं, ठीक है। इसका अर्थ निकलना चाहिए। देखिए जब एक से अधिक अल्फाबेट आपस में मिलते हैं और उनसे कोई अर्थ निकलता है तो उसे वर्ड कहते हैं, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल आप देख लीजिए, देखिए एग्जाम्पल में आप इसको दे सकते हैं आर यू एन, रन मतलब दौड़ना, कुछ अर्थ निकल रहा है ना। C A double R O T, carrot मतलब गाजर, अर्थ निकल रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप इसको कर सकते हैं, ठीक है। इसके साथ ही देखते हैं नेक्स्ट, देखिएगा, आइए सुनिए। देखिए अब जब एक से अधिक वर्ड आपस में मिलते हैं तब उनसे कोई अर्थ निकलता है तो उसे क्या कहा जाएगा जी? सेंटेंस कहा जाएगा। जब एक से अधिक वर्ड आपस में मिलेंगे, ठीक है, और उनसे कोई अर्थ निकलेगा तो उसको क्या कहा जाएगा? सेंटेंस कहा जाएगा। बात तो समझ ही रहे हैं आप, तो चलिए इसको भी लिख ही लेते हैं, ठीक है। चलिए लिखिएगा, राइट डाउन कीजिए। जब एक से अधिक वर्ड, जब एक से अधिक वर्ड आपस में मिलते हैं, कैसे मिलते हैं? आपस में मिलते हैं और उनसे कोई अर्थ निकलता है, और उनसे कोई अर्थ निकलता है तो उसे क्या कहा जाता है जी? सेंटेंस कहा जाता है। वेरी गुड, चलिए एक्सीलेंट, आप सभी बिल्कुल समझदार हैं जी। <coughs> आइए for example, we play cricket, we play cricket, एक एग्जाम्पल आपका हो गया, आप अनेक एग्जाम्पल दे सकते हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देखिए एक चीज अब आपको बता रहे हैं, थोड़ा सा बात को थोड़ा सा समझ लिया जाए।
किसी भी वाक्य को, ठीक है, तीन पार्ट में बांटा गया है, ठीक है। कौन कौन सा? सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो आइए अब इस पे बात करते हैं, इसको भी लिखते हुए और अप्रोच से अपनाते हुए हम लोग सीखते हुए चलेंगे, ठीक है। तो आइए बात करें, किसी वाक्य को लिखिएगा, किसी वाक्य को कितने पार्ट में? तीन प्रमुख भागों में बांटा गया है। कितने भागों में? तीन प्रमुख भागों में बांटा गया है। कितने भागों में जी? तीन प्रमुख भागों में बांटा गया है। कौन कौन जी? स्वाभाविक से है बात, आप पूछेंगे, चलिए बताते हैं। वाक्य को कितने पार्ट में बांटा गया है? तीन पार्ट में बांटा गया है। किस किस पार्ट में? तो आइए देखते हैं। पहला सब्जेक्ट, ठीक है, दूसरा ऑब्जेक्ट और तीसरा, सब्जेक्ट के बाद ऑब्जेक्ट मत कीजिए, सब्जेक्ट के बाद वर्ब आता है, ठीक है, सब्जेक्ट वर्ब उसके बाद में ऑब्जेक्ट, ठीक है दोस्त, सब्जेक्ट वर्ब और ऑब्जेक्ट। वेरी गुड। चलिए आप लोग बहुत अच्छा समझ पा रहे हैं। तो देखिए वाक्य को तीन प्रमुख भागों में बांटा गया है, किस किस भाग में? सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट। तो चलिए नेक्स्ट इसमें देखा जाए इसके आगे, ठीक है। तो देखिए सब्जेक्ट होता क्या है ये जान लेना बहुत जरूरी है हमारे लिए। तो आइए सब्जेक्ट क्या होता है ये जानते हैं। तो देखिए सब्जेक्ट के बारे में बस सिंपली हम लोग जानेंगे, ठीक है। हम जिसके विषय में चर्चा करते हैं या जो किसी कार्य को करता है उसे क्या कहा जाता है? सब्जेक्ट। तो चलिए आप लिखिए, हम जिसके विषय में, हम जिसके विषय में चर्चा करते हैं, हम जिसके विषय में चर्चा करते हैं, या आप इसको कह सकते हैं, या जो किसी कार्य को करता है, या जो किसी कार्य को करता है उसे सब्जेक्ट कहते हैं, उसे सब्जेक्ट कहते हैं, ठीक है दोस्त, वेरी गुड। तो देखिए इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं हम, ठीक है। एग्जाम्पल आपका क्या हो जाएगा, Ram is a good boy, Ram is a good boy, ठीक है। यहाँ पे सब्जेक्ट आपका क्या है, क्या है बताइए? अरे भैया राम है, यही ना आपका, इसी के, यही ना, इसी के बारे में ना चर्चा हो रही है, Ram is a good boy, ठीक है। अब एक और एग्जांपल देख लेते हैं, ठीक है, मजा आएगा। ये क्या हो रहा है, जिसके विषय में चर्चा हो रही है, किसके विषय में चर्चा हो रही है जी? राम के बारे में, तो ये राम ओके, ठीक है। अब देखिए Ram it's a mango, it's a mango. अब देखिए कार्य कौन कर रहा है, खाने का कार्य कौन कर रहा है जी? राम कर रहा है। जो किसी कार्य को करता है वो भी सब्जेक्ट होता है, ठीक है। या जिसके विषय में चर्चा करते हैं, चर्चा किसके विषय में हो रहा है? राम के बारे में, कि राम एगो बहुत बढ़िया लड़का हुए हैं, ठीक बा। तो वही चीजें हैं, इसको आपको ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। अब दूसरी बात करते हैं वर्ब की। वर्ब की बात कर लिया जाए ना, मेरा वर्ब के कैसे काम चलने वाला है, तो वर्ब की बात हमें करना ही पड़ेगा। तो देखिए वर्ब के बारे में हम बात करते हैं। वर्ब क्या है? जिस शब्द से किसी कार्य के होने या करने का बोध हो वर्ब कहलाता है। जिस शब्द से किसी कार्य के होने या करने का पता चले उसे वर्ब कहते हैं। देखिए अब लिखते हैं, जिस शब्द से किसी कार्य के होने या करने का पता चले क्या कहलाता है? वर्ब कहलाता है। वेरी गुड, आप लोग बड़े इंटेलिजेंट हैं जी, सब कुछ जानते हैं, वेरी गुड। चलिए तो इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं, आइए देख लेते हैं। तो देखिए एग्जाम्पल इसका देखते हैं। इसका एग्जाम्पल हो गया आपका I am a student, है ना, आप भी बिल्कुल हैं, I am a student. देखिए ऐसे भी विद्यार्थी को कभी अपने जीवन में मरने मत दीजिए, चाहे आपकी उम्र पाँच हो या पचपन, ठीक है। शिक्षा का ऐसे भी अर्थ होता है, शिक्षा जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। तो वर्ब जो है, जिस सबसे किसी कार्य के होने या करने का पता चले वो क्या कहलाता है? वर्ब कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका वर्ब क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक जल्दी वर्ब है, ये हो जाएगा आपका वर्ब, ठीक है। एक और एग्जाम्पल इसका देख लेते हैं आप, वर्ब का एक और एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है। तो आइए दूसरा एग्जाम्पल देख लेते हैं आपका। दूसरा एग्जाम्पल इसको आप लिख सकते हैं, we love India, we love India, we love India. यहाँ पे आपका वर्ब क्या हो जाएगा, लव हो जाएगा, ठीक है, हम भारत से प्यार करते हैं। चलिए बहुत बढ़िया, देखिए वर्ब हो गया आपका, सब्जेक्ट हो गया। अब बात ऑब्जेक्ट की भी कर ही लेते हैं, इसको भैया को का छोड़ेंगे हम, नहीं छोड़ने वाले हैं, ठीक है। तो आइए <coughs> ऑब्जेक्ट की बात करते हैं, कर लिया जाए। तो चलिए तीन नंबर हमारे महाशय हैं, ऑब्जेक्ट आ गए, ठीक है, आ गए। तो अब इनको कर ही लेते हैं, ठीक है। देखिए थोड़ा सा बोर्ड पे लिख रहे हैं, देखिएगा ध्यान से, ठीक है। जो किसी के काम से प्रभावित होता है उसको क्या कहा जाता है, ऑब्जेक्ट। जो किसी के काम से प्रभावित होता है भैया वो क्या कहलाता है, अरे वह ना ऑब्जेक्ट कहलाता है। हम्म, चलिए ऑब्जेक्ट कहलाता है, ठीक है। जो किसी के कार्य से प्रभावित होता है वो ऑब्जेक्ट कहलाता है, ठीक है। जैसे इसका अब एग्जाम्पल देख लेते हैं, देखना चाहिए, बिल्कुल देखना चाहिए। जैसे अगर हम कहें we learn English, we learn English, object क्या होता है, जो किसी के काम से प्रभावित होता है वो ऑब्जेक्ट कहलाता है। यहाँ पे काम कौन कर रहा है, वी, यानी कि हम लोग कर रहे हैं। अब प्रभाव किस पे पड़ रहा है, किस पे पड़ रहा है, इंग्लिश पे, यानी कि हम इंग्लिश सीख रहे हैं ना, तो इंग्लिश पे प्रभाव पड़ रहा है, यानी कि हमारा इंग्लिश क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्ट हो जाएगा। भैया बहुत अच्छे, वेरी गुड। <coughs> तो चलिए ये जो हमारा रहा जमाल परवेज का जो ये INTRODUCTION का क्लास आपका कंप्लीट होता है, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग नाउन पढ़ेंगे, ठीक है। क्या पढ़ेंगे, नाउन पढ़ेंगे। ये आपका INTRODUCTION कंप्लीट होता है, INTRODUCTION हो गया हमारा, ठीक है, हमारा भी हो गया, जमाल परवेज साहब का हो गया और उनके ग्रामर का भी हो गया, ठीक है। तो अब चलते हैं, कल हम लोग नाउन पढ़ेंगे और नाउन को बहुत ही सही ढंग से पढ़ेंगे। अगर नाउन आप बढ़िया से पढ़ लीजिएगा ना तो बाकी सब चैप्टर बड़ी आसान लगेगा, ठीक है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए आपसे इजाज़त चाहते हैं, ठीक है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक शेयर कीजिए, ठीक है, जिससे हमें मोटिवेशन मिलेगा और आपके लिए हम निरंतर कार्य करते रहेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, ठीक है। राम राम, दुआ सलाम, सत श्री अकाल, सीताराम।